हाँ जी Cricket प्रेमियों, तो आखिर समय आ गया ये देखने के लिए कि क्या Bazball India के अंदर चलेगा। पांच Test मैच दोस्तों India इंग्लैंड के बीच, और मेरे हिसाब से इस साल का सबसे जबरदस्त मुकाबला। बहुत हो गया वनडे, बहुत हो गया टी ट्वेंटी, अब हमें Test Cricket का मनोरंजन दिखा दो। क्या आप जानते हैं कि ग्यारह साल से ऊपर हो चुके हैं India आकर किसी टीम को एक Test series जीते, और इस बीच भारतीय टीम ने लगातार सोलह Test series जीते हैं। The last time any team landed in India and won a Test series was 2012 when Alastair Cook's England won 2-1. और दोस्तों दो हज़ार बारह के बाद से India केवल तीन Test मैच हारी है घर पे। दो हज़ार सत्रह में पुणे में टू ऑस्ट्रेलिया, दो हज़ार इक्कीस में जब इंग्लैंड चेन्नई में पहला Test जीती, और पिछले साल जब ऑस्ट्रेलिया ने तीसरा Test मैच जीता इंदौर में। कमाल का रिकॉर्ड है दोस्तों, और सच में मुझे लगता है कि India आकर जीतना Test Cricket का सबसे बड़ा चैलेंज है किसी भी टीम के लिए। तो क्या होगा कल से शुरू होने वाले पहले Test मैच में जो हैदराबाद में खेला जाएगा? सुनने में आ रहा है कि हैदराबाद पिच में टर्न होगा, परंतु सवाल यह है कि कितना और कब से। अगर अब तक की तस्वीरें को देखें तो काफी ड्राई पिच लग रही है, शायद पिछले साल के इंदौर Test के जैसे जो तीन दिन के अंदर खत्म हो गया था। हम सब जानते हैं कि जब से वर्ल्ड Test चैंपियनशिप डब्ल्यूटीसी चार साल पहले शुरू हुई तो पॉइंट जीतने के लिए इंडियन टीम ने ज्यादातर टर्निंग ट्रैक्स के ऊपर खेलना पसंद किया। मगर दोस्तों ये अप्रोच खतरे से खाली नहीं है, जैसे कि हम सभी ने देखा। भले ही team India मैच के बाद मैच और सीरीज के बाद सीरीज जीतते गई है घर पे, परंतु खुद के बैट्समैन भी काफी स्ट्रगल कर चुकी है दोस्तों। और पिछले साल की बॉर्डर गावस्कर सीरीज में चार Test मैच के बीच सारे बल्लेबाज स्पिन के सामने फंसे, वो भी काफी बुरे तरह से। मगर जब आपके पास अश्विन, जडेजा और अक्षर जैसे स्पिनर्स हैं तो आप खुद को बैक तो करोगे जीतने के लिए, है ना। पहले दो Test मैच के लिए विराट कोहली नहीं होंगे, तो इससे मुझे लगता है कि श्रेयस अय्यर की जगह पक्की है, वो भी चार में। मेरे हिसाब से India की टीम काफी सिंपल है। रोहित शर्मा के साथ यशस्वी जायसवाल ओपन करेंगे in his first test match in India. Shubman Gill को एक बार फिर से तीन पे मौका मिलेगा despite a dipping test batting average. उसके बाद श्रेयस अय्यर नंबर चार पे, केएल राहुल पांच पे for what will be just his sixth test match in India since 2017. And then KS Bharat back in the 11 as wicketkeeper. फिर तीन ऑलराउंडर जडेजा, अश्विन, अक्षर और दो pacers Jasprit Bumrah and Mohammed Siraj. Now देखा जाए तो there is logic in the argument that if you're going to play on turning tracks where the spinners will bowl most of the overs and your pacers will hardly be needed in the second innings, कि आप सीधे चार स्पिनर्स को ही खिला दो।
और जितना भी मुझे लगता है दोस्तों कि ऐसा हो सकता है और कुलदीप यादव को चांस मिलना चाहिए, I know India will most likely play two pacers alongside Jadeja, Ashwin and Axar. इसका कारण यह भी है कि ऑस्ट्रेलिया सीरीज में अक्षर आपके बेस्ट बल्लेबाज थे और अगर वो इतनी अच्छी बैटिंग नहीं करते नीचे नंबर 9 पर तो टीम की हालत और भी खराब होती। तो क्योंकि team India की बैटिंग में बहुत ऑब्वियस वीकनेसेस हैं स्पिन बॉलिंग के सामने, तभी अक्षर का खेलना जरूरी है। इंग्लैंड की तरफ एक नजर डालें तो हैरी ब्रुक के घर वापस जाने से अब टीम मैनेजमेंट इस दुविधा में है कि एक और बैट्समैन को खिलाए या सीधे बेन फोक्स को विकेट कीपर बनाकर 11 में ले आए। बेन फोक्स शायद इंग्लैंड के सबसे बेहतरीन विकेट कीपर है दोस्तों और स्पिन भी अच्छी तरह से खेलते हैं। So to my mind it would be a good option to play Jonny Bairstow as a pure batsman and get Foakes to keep wickets. Ollie Pope shoulder injury के बाद वापस स्क्वाड में आए हैं and it looks like he will bat at one down, जहां एशेज में मोइन अली लास्ट नजर आए थे। अगर ऑली पोप खेलते हैं और ब्रुक की जगह फोक्स को 11 में मौका मिलता है तो फिर इंग्लैंड के टॉप 7 में सिर्फ जो रूट एक स्पिन बॉलिंग ऑप्शन होंगे, क्योंकि खबर है कि बेन स्टोक्स इस सीरीज में बॉलिंग नहीं करेंगे। अगर हम मान के चले कि ये इंग्लैंड का टॉप 7 है, Crawley, Duckett, Pope, Root, Bairstow, Stokes और फोक्स, तो आप देख सकते हैं कि रूट के अलावा इंग्लैंड के पास कोई और बॉलिंग ऑप्शन नहीं है। And this would mean that England can only play 4 frontline bowlers. अगर टीम डिसाइड करती है कि पोप को बाहर रखना है तो फिर एक और बॉलर खिला सकते हैं। But now with Shoaib Bashir's visa delay sending him back to England from Dubai, England just don't have the option of calling on another spinner for the Hyderabad Test match. तो मुझे लगता है दोस्तों कि it will be Pope batting at 3 followed by 4 bowlers. Conditions को देखकर मैं हैरान नहीं होऊंगा अगर इंग्लैंड सिर्फ एक पेस बॉलर खिलाती है और 3 स्पिनर्स, यानी कि Mark Wood, Jack Leach, Rehan Ahmed और अनकैप्ड टॉम हार्टली। जैसे कि हमने पिछले साल बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में देखा दोस्तों, India के बल्लेबाज नए स्पिनर्स को आसानी से नहीं खेल पाती। जिस तरह से टॉड मर्फी ने अपने पहले सीरीज में कोहली को 4 बार आउट किया और मैथ्यू कुहनेमन ने अपने डेब्यू सीरीज में रोहित शर्मा और के एस भरत को परेशान किया, मुझे कोई डाउट नहीं है कि इस बार भी हमारे बैट्समैन स्पिन के सामने फंसेंगे। तभी मुझे रेहान अहमद, टॉम हार्टली और शोएब बशीर को देखकर थोड़ी फिक्र हो रही है कि ये अनजान spinners, unknown commodities turning tracks के ऊपर कुछ तूफानी ना कर दे। अगर Bazball को सफल होना है India के अंदर तो इन स्पिनर्स के साथ इंग्लैंड के बैट्समैन को कंडीशंस पार करने पड़ेंगे और ये अश्विन, जडेजा और अक्षर के सामने बहुत मुश्किल होगा। अब तक Bazball सिर्फ वहां पे चला है जहां कंडीशंस बैट्समैन के फेवर में थे और हम सब जानते हैं कि India में ऐसा हरगिज नहीं होगा, which, as I said, sets this series up for perhaps the most entertaining test contest of the year. मेरे हिसाब से या तो Bazball पूरी तरह से फ्लॉप होगा और India 5-0 से सीरीज जीतेगी, या तो इंग्लैंड कुछ धमाल दिखाकर 5 में से 2 Test मैच ले जाएगी और सीरीज जीतने के लिए team India को कुछ हटके करना पड़ेगा। What do you think? Do comment below, and for all the latest cricket news and scores, head over to the DafaNews website right now. Take care. Goodbye for now.